हम करेंगे एक interesting topic लेकिन important topic जो है wonders of the world यानि दुनिया के अजूबे कोई ऐसी official कोई body नहीं है कोई संस्था नहीं है जो ये बताएगी दुनिया का अजूबा किसे कहा जाएगा लेकिन एक convention चला आ रहा है एक हम मानते हैं कुछ पुरानी किताबों के बल पे मानते हैं और एक new wonders हैं एक पुराने wonder हैं दोनों आपको पढ़ने हैं तो चलिए पढ़ाता हूँ आपको wonder तो सबसे पहले ancient wonder यानि पुराने wonders कोन से हैं अजूबे कोन से हैं जो बहुत खास रहे हैं विभिन किताबों में इनका जिकर हमें मिला है और इनको हमेशा से classic seven wonder कहा जाता है यानि पुराने ancient seven wonder ये आपको इसी तरह से याद रखने हैं क्योंकि एक्जाम में question आता है चार नाम दे देंगे पूछेंगे इन में से ancient wonder कौन सा नहीं है ठीक है पुराना क्योंकि नई अब जैसे ताज महल है वो classic seven wonder में नहीं आता क्योंकि वो उतना पुराना नहीं है तो ये कौन-कौन से हैं सबसे पहले हैं great pyramid of giza giza इजिप्ट में है इजिप्ट की राजधानी केरो जो है उसके बाहर एक शहर है giza बिल्कुल लगता है उससे वहाँ पे है ये साथ में से बस एक है जो पूरा अभी साबुत बाकी है बाकी सब तूट चुके है तो बाकी आप देखना भी चाहें तो नहीं देख पाएंगे आप उन्हें क्योंकि अलग-अलग कार्णों से वो तूट चुके है और इनको हम डिटेल में स्टेडी करेंगे दूसरा है कॉलोसस ओफ रोडस बहुत बड़ी मूरती है कॉलोसस ओफ रोडस ये ग्रीस में है एक आइलेंड है रोडस आइलेंड ग्रीस का वहां पे Hanging Garden of Babylon, Babylon के जूलते हुए बाग, Babylon जो आज इराक में है, साउथ इराक में फिर Lighthouse of Alexandria, यह Alexandria शहर इजिप्ट में है फिर है Mausoleum at Halicarnassus, यह मकबरा है Halicarnassus में, आज तर्की में है यह और Statue of Zeus, Zeus का बुथ Olympia Greece में और Finally Temple of Artemis at Ephesus, यह Ephesus जो है आज तर्की में है तो एक एक करके शुरू करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं pyramids की, तो जो pyramids हैं, बहुत सारे हैं, ऐसा माना जाता है 80 से लेके 120 pyramids बने हुए हैं, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, यह तो सिर्फ एक pyramids है और यह बहुत बड़े होते हैं, बहुत उंचे होते हैं, आप यहाँ पे भीड़ देख सकते हैं, तो एक मानव तो सिर्फ कुछ भी नहीं, मतलब चीटी जैसा नजर आ रहा है, यहाँ पे इतने उंचे हैं यह, उस जमाने में कैसे बनाए होंगे, इतने भारी-भारी पत्थर रखके इस तरह की शेप दी गई है, इनकी मिस्टरी आज तक समझ में नहीं आई है, इनमें कई बार ममीज को भी रखा गया है, इजिप्ट के जो लोग हैं वो यह मानते हैं कि मरने के बाद भी जीवन होता है, और इसलिए वो जब वैक्ति मरता था तो उसके साथ बहुत सारा समान रखते थे, उसके शरीर पे कई तरह के मसाले, रसायन वगरा लगा के उनको प्रिजर्व करते थे, और वो लाशें आज लाखों साल बाद भी, जो हैं, अजारों साल बाद भी वैसी ही मिली हैं, तो यह इजिप्ट के पिरामिड हैं, यहाँ पे आप यह देख सकते हैं, साम बोलते थे, इजिप्ट में जो राज करते थे, यह उनके मकबरे हैं, और इन पिरामिड में जो मैंने आपको बताया, 80 से लेके 120 पिरामिड हैं, उनमें जो सबसे अच्छा, सबसे इंपॉर्टन जो अजूबा है वास्तों में वो है, ग्रेट पिरामिड ओव गीजा, यह है बड़े-बड़े मकबरे हैं, फाराओ राजा के, यह लाइम स्टोन के बने हैं मेली, लेकिन इन में मौल्टार और ग्रेनाइट का इस्तिमाल भी हुआ है, जो एक एंशियंट ग्रीक हिस्टोरियन थे, एक युनान के इतिहासकार थे, हेरोडोटस, यहाँ पे आप हेरोडो है, और पंक भी हैं इसके पक्षी की तरह, तो यह एक माइथोलोजीकल क्रीचर है, माइथोलोजीकल क्रीचर मतलब होता है, माइथोलोजी मतलब क्या होता है, माइथोलोजी और हिस्ट्री में क्या फरक होता है, माइथोलोजी बोलते हैं पौरानिक कहानियों को, पौरानिक के जो लोग हैं वो मानते हैं कि ड्रेगन्स हुआ करते थे एक ऐसे उड़ने वाले पक्षी हुआ करते थे जिनके मुँसे आग निकला करती थी और वो उसकी पूजा करते हैं ड्रेगन्स की पूजा चाइना में बहुत ज़ादा होती है महां के लोग मानते हैं लेकिन इस बात के कोई प्रमाण नहीं है, कोई प्रूफ नहीं है, कोई जिवाशम नहीं मिले है इनके, तो इसको यह नहीं कहा जा सकता कि यह history है, क्योंकि history उसे बोलते हैं, जब mythology के साथ proof आ जाता है, proper तो उसे हम इतिहास बोलते हैं, तो एक चीज होती है जिसे हम oral tradition बोलते हैं oral tradition मतलब जैसे एक समय था जब लिखावट थी ही नहीं बहुत पहले भोज पत्र पे लिखा करते थे फूल जो पत्तियां आती है फूलों के साथ पत्तियों के उपर बड़े बड़े भोज पत्र थे उन पे लिखा करते थे अब इतनी लिखावट नहीं होती थी तो जब लिखावट ही नहीं होगी तो एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी तक संदेश कैसे जाएगा तो वो oral tradition में बातों से दादा ने फादर को बताया, फादर ने बेटे को बताया बेटे ने फिर अपने बेटे को बताया इसको oral tradition कहा जाता था तो बहुत सारी हमारी पुरानिक कहानिया है वो oral tradition में चलती है और उनमें बहुत सारे बदलाव भी समय के साथ देखने को मिलते हैं उनमें बहुत सारी biases भी है जैसे history में है तो ये फर्ख होता है mythology में और history में तो ये mythological creature है एक अभी असली में था नहीं था कोई ऐसा एक पक्षी या इसको क्या कहेंगे जिसके punk पक्षी के हैं शरीर शेर का है और जो मुह है वो human being का है लेकिन पुरानी कहानियों में है Egypt के लोग मानते हैं पूजा करते हैं सब कुछ होता है तो ये है Great Pyramid of Giza तो Great Pyramid of Giza जो है ये सबसे बड़ा और सबसे पुराना है जितने भी पिरामिड है उनमें सबसे पिरामिड complex है वहाँ पे बहुत सारे पिरामिड है सबसे बड़ा और सबसे पुराना है Great Pyramid of Giza ये Seven Wonder of the Ancient World में आता है और ये पूरा साबुत आज भी है और ये एक मात्र है साथ में से, साथ अजूबों में से जो आज भी है बाकी छे तूट चुके हैं तो ये मकबरा किसका है Great Pyramid of Giza ये जो चोथी फराहो जो king होते थे फराहो राजा उनमें चोथा वंज, 4th dynasty के जो राजा थे जिनका नाम था खूफू, ये उनका मकबरा है ये उनका मकबरा है जो माना जाता है कि 26 वी शताबदी इसापूर में कहीं न कहीं बनाया गया होगा तो ये था पहला जूबा अब बात करते हैं Colossus of Rhodes एक टापू है, एक द्वीब है Rhodes, Greek में, Greece में ये औरिजिनल फोटो नहीं है ये एक, कहते हैं ना कि जो कहानिया सुनिये उनके अधार पे बनाई हुई है ऐसा माना जाता है कि ऐसा माना जाता है जो ऐसा माना जाता है कि हुआ करता था अब ये ओवियसली नहीं है और ये जो स्टैचू है ये कहीं ना कहीं 280 इसा पूर्व के आसपास बनाया होगा, ऐसा माना जाता है और ये बनाया इसलिए गया था क्योंकि Rhodes जो शहर है जो द्वीप है उस पे कई बार आकरमन हुआ लेकिन जो Greek Sun God है Helios उनकी कृपा से कोई भी उसे जीत नहीं पाया और ये स्टैचू 33 मीटर उचा था और ये 226 BC में अर्थ कुए काया भुकम पाया उसमें तूटके ढह गया तो ये है Colossus of Rhodes तो एक्जाम में कुष्चन आए Colossus of Rhodes है क्या तो बेसिकली ये एक स्टैचू है इसका स्टैचू है Helios का जो Greek Sun God है अब बात करते हैं Hanging Gardens of Babylon Babylon जो है इराक में है आज हम देखें जो इराक की बात करते हैं वहाँ पे है Hanging Gardens of Babylon Again इनके बारे में कुछ पता नहीं है किसीने देखें नहीं है लेकिन Oral Tradition में माना जाता है कि ये हुआ करते थे जूलते हुए Garden कुछ ऐसे इसका मतलब hanging का यहाँ पर ऐसा नहीं है कि जूल रहे हैं वहाँ में ऐसा नहीं है इसका मतलब यह है कि ये इस तरह के Garden थे जिनमें जो पेड़ है वो काफी उचाई पर लगाए गए थे मैं आपको दिखाता हूँ Again ये Paintings हैं पुराने जमाने की जिनमे hanging garden किस तरह के हो सकते थे उसका वर्णन है लेकिन वास्तव में hanging garden थे नहीं थे कोई नहीं जानता ये सिर्फ एक mythological tale है और यहां पर देख सकते हैं ये Painting एक है इसमें दिखाए हुए है कि पेड़ जो है Buildings के अंदर लगे हुए थे कितनी उचाई पेड़ लगे हुए थे तो इस तरह के Gardens हुआ करते थे कई बार उनमें अपसराएं और जैसे हमारे धरम में होता है अपसराएं उसी तरह से वहाँ पे बहुत खुबसूरत जो woman है वो दिखाई गई है इन Gardens में और यहां पे आप पीछे देखिए इस Painting में एक Tower दिखाई गई है जिसको बोलते है Tower of Babel Tower of Babel पीचे अपने जो followers हैं उनके साथ यहां पे खड़े हैं तो Tower of Babel ऐसा माना जाता है इसाई धरम में कई जगा पर कि यह एक ऐसी Tower थी जिसका जो उपर का सबसे floor है वो स्वर्ग में था यानि again यह पता नहीं असली में Tower कोई ऐसा था नहीं था लेकिन ऐसा माना जाता है कि यह जो Tower है यह इतनी उची थी कि धर्ती से स्वर्ग तक जाती थी तो इसका आप देख सकते हैं सबसे उपर वाला जो floor है यह टूटा हुआ है और यह स्वर्ग में है सबसे उपर वाला floor तो आप धर्ती से स्वर्ग तक जा सकते हैं आप भगवान ईशा मसीहा का जो संदेश है उसको मान के जा सकते हैं लेकिन भगवान ईशा मसीहा ने एक शर्ट रखी वो शर्ट यह थी कि जिस दिन दुनिया के सारे लोग एक ही जुबान बोलेंगे एक ही लेंगवेज बोलेंगे उस दिन वो इस टावर को दुबारा बना सकते हैं और वो स्वर्ग तक जा सकते हैं इस तरह के कई लोग मानते हैं अब कहना मुश्किल है कि ऐसी कोई टावर असली में थी या नहीं थी लेकिन सो हैंगिंग गार्डन के बारे में काफी पुरानिक कहानिया है बहुत सारी मैंने खुद पढ़े हैं मैंने बहुत ज़्यादा आप मैंको लगता नहीं आप मानेगे कि ऐसे गार्डन हुआ करते थे कोई लेकिन ये आपको exam के लिए याद रखना है hanging garden ये इराक में जैसे हम आज इराक बोलते हैं वहाँ पे किसी समय हुआ करते थे और hanging का मतलब ये है कि जो पेड़ हैं वो काफी उचाई पे जैसे छत वगारा पे छज्या जिसे बोलते हैं वो सब पे लगे हुए थे अब बढ़ते हैं आगे तीसरा जो हम पढ़ें बलकी चोथा जो हम पढ़ेंगे वो है lighthouse of Alexandria जिसे faros of Alexandria भी बोलते हैं ये भी तूट चुका है धरती भुकम पाया था तभी एक दह गया था तो ये 3D reconstruction है यानि कैसा हुआ होगा ये computer से बनाया हुआ है ये असली में नहीं है क्योंकि वहाँ कुछ नहीं है lighthouse क्या होता है? lighthouse एक इमारत होती है जो काफी उची होती है इसके सबसे उपर से light निकलती है और ये light जो जहाज होते हैं उन्हें रास्ता दिखाती है रात के समय में अब lighthouse वैसे हर जगा होते हैं लेकिन खास तोर पे जहाज तट के नजदीक आता है तो वहाँ पे lighthouse उसे रास्ता दिखाता है क्योंकि तट के पास जब वो आता है तो पानी का जो स्तर है वो काफी कम हो जाता है तो जहाज के फसने के चांस हो जाते हैं तो lighthouse navigation में मदद करते हैं तो ये मानते हैं कि इतना उचा lighthouse था कि ये 100 मीटर कम से कम उचा रहा होगा और ये अलेक्जेंडरिया शहर में था जो अलेक्जेंडरिया आप जानते हैं कहा है ठीक है तो ये है lighthouse of Alexandria या furos of Alexandria इसे बोला जाता है अब बात करते हैं mausoleum at halicarnassus या tom of mausolus ये mausoleum बोलते हैं मकबरे को जो tom या मकबरा ये 353 और 350 इसापूर्व के बीच में कहीं बना होगा और ये halicarnassus में बना था जो आज तरकी में है तरकी में है तो ये 45 मीटर उचा था और ये चारों तरफ से बहुत बड़े बड़े इसमें pillar लगे हुए थे खंबे लगे हुए थे लेकिन ये भी भुकम पाया और ये 12 से परंद्रवी शताबदी के पीच डह गया मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसा था मकबरा यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफी उचाई पर है ये इसका असली डायगराम नहीं है और ये विभिन पेंटिंग्स बगारा में जिक्र है इसका ये 3D reconstruction किया हुआ है computer की मदद से ये जमीन से काफी उचा था और यहाँ पर आप देख सकते हैं खंबे लगें चारों तरफ बहुत सारे चारों तरफ और यहाँ पर मकबरा एक माना जाता है बिल्कुल latest है ये तो इसमें आप देख सकते हैं कुछ पत्थर वगारा बस यही सब मिलते हैं कुछ ruins जेने बोलते हैं ये तूट गया ढह गया ruins या अवशेश जेने कहते हैं हिंदी में उनके अवशेश मिलते हैं अब बात करते हैं स्टैचू ओफ जीयस जो ओलंपिया ग्रीस में है था मतलब ये भी ऐसा माना जाता है कि बहुत समय पहले यानि कि लगबग 435 बीसी एक वास्तुकार थे ग्रीस के फिडियास उन्होंने एक ये जीयस जो होते हैं इनका एक स्टैचू बनाया बहुत बड़ा और जीयस जो है जीयस इन्हें थंडर गॉड कहा जाता है ग्रीक माइथालोजी में युनानी धरम में युनानी पुराने कहानियों में जीयस को हम थंडर गॉड बोलते हैं तो ऐसा माना जाता है कि जो जीयस है इनका बहुत बड़ा बुत होता था कहीं पे और ये Zeus जो हैं Mount Olympus में रहते हैं, जैसे हम बोलते हैं न हिंदू धरम में की भगवान शिव कैलाश की पहाड़ों में रहते हैं, कैलाश के पहाड़ जो हैं वहाँ पे रहते हैं, इसी तरह से Zeus जो हैं वो Greece में Mount Olympus जो हैं और आज भी हैं ये पहाड़, Olympus के पहाड़ आज भी हैं Greece में वहाँ पे रहते हैं तो इनकी जो ये बहुत बड़ी में आपको दिखा देता हूँ किस तरह के दिखते थे अगेन ये दोनों इमेजिस रियल नहीं है ये सिर्फ कंप्यूटर से बनाई गई हैं ये पेंटिंग है तो बहुत ही उचा एक स्टैचू था जियस भगवान का और ये सोने का बना था सोने यहाँ पर देख सकते हैं काफी गोल्ड वर किस पे किया हुआ है और ये एक कुरसी पे बैठे हैं और ये कुरसी जो है सेडार वुड की बनी है और इस पे एबनी मतलब होता है हाथी दाथ तो हाथी दाथ ivory, ivory होता है हाथी दांद, ebony भी एक important महेंगी चीज होती है, तो ebony, ivory, ivory, gold और बहुती जो precious stone होते हैं उनके बना हुआ था और ये भी destroy हो गया था, 5 century AD के आसपास ये तूट गया था ये भी है ancient wonders में से एक, अब बात करते हैं temple of Artemis, आज जहां पर Turkey है, ये देखिए, ये ruins हैं, अवशेश हैं लेकिन एक समय माना जाता है, ये photo computer से बनाई हुई है लोग कहते हैं कि इस तरह की एक building हुआ करती थी, जिसे temple of Artemis कहते हैं, ये Ephesus में थी, Ephesus जो है, आज ये तरकी में पड़ेगा आज के हिसाब से, तो ये है temple of Artemis, ये भी माना जाता था कि एक बहुत important है, और Artemis भी एक भगवान है और ये भगवान हमेशा एक देवी के साथ रहते हैं, जिनका नाम है dina, तो इसे temple of Artemis ये temple of dina भी बोलते हैं temple of dina भी बोलते हैं, लेकिन ये अब नहीं हैं, यहाँ पे ruins हैं, अवशेश पाई जाते हैं अब मैं आया, तो ये साथ चीज़े मैंने आपको बता दी, और मैंने वहाँ पे लिख भी दी थी काफे interesting है ये stories, लेकिन exam में देखे हैं मैंने question और 3-4 मैंने exam से उठा के डाल भी दी हैं end में, अब मैं आपको बताता हूँ new wonders, नए, नए साथ अजूबे कौन से हैं, और ये, ये ही वाले बस याद रखने हैं, ठीक है इनके अलावा वो, ठीक है कोई, अब जैसे मान लो, लोग कहते हैं कि पीसा की जुकते मिनार, लेकिन पीसा की जुकते मिनार, ना ancient wonder में है और ना new wonder में है, वो अलग है, आप उसको याद रख सकते हैं, लेकिन वो new seven wonder में जो मैंने यहापे लिखे हैं, चीन की दिवार, एक शहर है पूरा पेटरा, जॉर्डन में, जॉर्डन कंट्री है एक, वेस्ट एशिया में क्राइस दरेडिमेर, भगवान इसा मसीहा का बुत है बहुत बड़ा, ब्राजिल, रियोडी, जनेरियों में माचू-पीचू, पेरू में है, चिच्चनिटजा, यह मेक्सिको में है, बहुत वैसा शहर है, जैसे हडपा बनी हो तो हडपा मोहिन जोड़ो, उसी तरह के शहर है यह, पेटरा, चिच्चनिटजा, कोलोजियम, इटली में है, यह मैंने देखा हुआ है, और पीसा की जुक चीन की जो दिवार है, यह कहने को दिवार है, लेकिन यह प्रॉपर किला है, फॉर्टिफिकेशन है, जिससे कोई आना पाए, और इनके उपर सेना खड़ी होती थी राजा की, तो नजर रखते थे वो, काफी उचाई पे बनी हुई है, तो यह चीन की दिवार है, ठीक है, वाल अफ चाईना बोलते हैं, ऐसा भी बोलते हैं कि यह चांद से दिखती है, लेकिन यह एक मित है, यह एक ऐसा माना जाता है, लेकिन साइंटिस्ट कहते हैं कि वो भाहां से नहीं दिखती, तो यह जो दिवारें हैं, अलग-अलग राजाओं ने बनवाई, यह सातवी शत पातार इसका निर्मान चलता रहा तो यूरेशिया यूरोप और एशिया पहले एक हम मिलाके बोलते थे यूरेशिया वहाँ पे घास के मैदान है टेंपरेट ग्रासलेंड है जिने स्टेपीज बोलते हैं वहाँ पे बहुत सारे आदिवासी लोग थे वो घुसाते थे चाइन स्टेशन, सिगनलिंग कैपेबिलिटी आप इस पर खड़ेओ के सिगनल कर सकते हो तो बहुत सारी चीज जो है उनके लिए इसका इस्तिमाल किया जाता था तो चीन की दिवार कहा है यह आपे देखिए यह चीन का बॉर्डर यह नौर्थ कोरिया है ठीक है नौर्थ कोरिया क लगता है तो चीन का बॉर्डर रशिया के साथ कहा है यहाँ यह बॉर्डर जो मैं दिखा रहा हूँ यह बॉर्डर जो है चीन का रशिया के साथ है और यहाँ पे एक शहर है रशिया का जिसे बोलते हैं वलादी वस्तोग वलादी वस्तोग ठीक है तो यहाँ से लेके यह इसको बोलते हैं ताओ नदी तो ताओ नदी जो है एकदम सेंटरल चाइना में इतनी लंबे दिवार है यह आपको ऐसे लग रहा होगा छोटी सी लेगी नहीं है चाइना है और चाइना का आधा आधा मान लीजी आप इसे इतनी लंबी है यह 20,000 किलोमेटर लंबे दिवार है मैं यह नहीं कहा रहा कि यहां से लेके यहां तक यह 20,000 किलोमेटर है यह होगा कुछ 2500 किलोमेटर होगा कुछ लेकिन वो घुमती हुई दिवार है जैसे यहां ऐसे फिर ऐसे ऐसे करके तो पूरी जो दिवार हो जाती है वो लगबग 20,000 किलोमेटर लंबे दिवार है तो सो प्टेपीज कहा जाता है, ये eastern part of stepes हैं, पूरे उक्रेंश से आगे फिर western stepes आजाते हैं, temperate grassland हैं, temperate grassland क्या हैं ये मैं detail में आपको पढ़ा चुका हूँ, तो ये उनमें जो nomadic लोग थे, आधिवासी लोग जो अपना खाना वगारा नहीं बनाते एक जगा से दूसरी जगा विच्रन करते हैं, उनको दूर रखने के लिए बनाई हुई थी अब बात करते हैं, दूसरी जगा जो वंडर है, वो है शहर पेटरा पेटरा कहा है, दिखाता हूँ मैप पे ये हमारा मध्यपूर्व है, ठीक है ये साउधी अरब है, साउधी अरब का ये पडोसी जॉर्डन, और ये जो आप नीचे देख रहे हैं ये है गल्फ ओफ अकाबा, गल्फ ओफ अकाबा क्या होती है, गल्फ ओफ अकाबा ये होती है, यहाँ पे देखो ये रेड सी है ना, लाल सागर ये अफरीका को वेस्ट अशिया से जुदा जुदा करता है, तो ये आगे दो पानी के सुरोत ऐसे जा रहे हैं, ये ऐसे है जैसे ये रेड सी है, एक ऐसे और एक ऐसे, ये वाला तो सुज कनाल है जो मतलब गल्फ ओफ सुर्ज है, यहीं से सुज कनाल जाती है, ऐसे, लेकिन जो ये राइट वाला है राइट वाला ये ये है गल्फ ओफ अकाबा तो ये गल्फ ओफ अकाबा यहाँ पे है और ये जो आप जगा देख रहे हैं वाटर बोड़ी इसको बोलते हैं डेड़ सागर इसमें नमक बहुत जादा है तो लोग डूबते नहीं है डेड़ सी बोलते है इसम से लेके गल्फ आफ अकाबा तक जाता है साउथ जॉर्डन में ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे लोग 7000 इसा पुर्व उससे भी पहले से रहा करते थे और यह जो लोग थे इन्हें हम नबाटियन्स बोलते थे नबाटियन्स कुछ नहीं है यह भी नॉमेडिक पीपल है एक ज नॉमेडिक अरव नॉमेड्स तो यह नबाटियन्स बोलते थे तो यह पेटरा जो जगा है आपको दिखा देता हूँ बहुत ही खुबसूरत है यहाँ पे देखिए नेरो पैसिजिस भी हैं यह एमफिथीटर है एमफिथीटर मतलब यहाँ पे स्टेडियम की तरह है लोग यह स्टेचू है भगवान इसा मसीह का आप देख सकते हैं कितना खुबसूरत है कितना विशाल है यह यह रियोडी जनेरो शहर में है जहाँ पे 2016 में ओलम्पिक खेल खेले गए थे और पहाडी के उपर है बहुत दूर से दिखता है लाखों लोग देखने आते हैं ब्राज 30 मीटर उचा है और 30 मीटर ठीक है 30 मीटर कितना होता है जो कुतुम मिनार है वो 72 मीटर है हमारा तो उसका आधा मान लो अब तो यहां से लेके और यहां सर तक यह 30 मीटर है और नीचे जो यह जिस पर खड़ा है पेडेस्टल यह 8 मीटर का है तो टोटल 38 मीटर उचा हो गया और इनकी जो भुजाएं है वो 28 मीटर की है यहां से आप देखें यह जो भुजाएं है यह 28 मीटर इनकी लंबाई है तो बहुत ही विशाल यह स्टैचू है और यह 700 मीटर उचे पहाड़ पे खड़ा है इस पहाड़ को बोलते हैं कॉर्वो काड़ो माउंटेन कॉर्वो काड़ो माउंटेन और यह जंगल के बीच में है इस जंगल का नाम है तिजुका फॉरेस्ट नैशनल पार्क रियो डे जनेरियो खेर आपको जंगल वंगल के नाम याद नहीं रखने है बस आप याद रख लो क्राइस दर एडे मेर माचू पीचू यह पुराना शहर है जो इंका सिटाडेल इंका एक राजवंच होता था तो इंका वंच के राजाओं ने अपने फॉल्ट्रेस वगरा बनवाई थे पंदरवी शताबदी में तो उनको माचू पीचू बोलते हैं और यहाँ पे एक नदी भी बहती है जिसे उरू बंबा नदी बोलते हैं उरू बंबा तो माचू पीचू जो है यह बेसिकली एक राजा थे इंका वंच के जिनका नाम था पका कूटी पका कूटी जो राजा है उनके लिए रियल एस्टेट की तरह एक भवन की तरह बनाया गया था और अब महाँ पे रुवन्स हैं उतना अच्छा नहीं है यह तूट चुका है बहुत सारा लेकिन कुछ न कुछ वहाँ पे अवशेश निकलते रहते हैं धरती से पुरातत्य विभाग जो है वहाँ पे कुछ न कुछ निकालता रहते हैं तो यह 1450 के आसपास बना था लेकिन जब स्पेन ने आकरमन किया पे पिरामिडा लगें यह अलग हैं चीचा निडजा में भी एक पुराना शहर है जो माया बंच के उसने बनवाया था मायन सिविलाइजेशन सुनाओगा आपने मायन एंपरर उन्होंने बनवाया था और यह मैक्सिको में है चीचा निडजा को दिखा देता हूँ ऐसा दिखत सकते हैं यह पिरामिड अलग तरह के हैं थोड़े और यह भी एक टूटा-फूटा शहर है जो बसाये गया था तो बस इसमें इतना ही है चीचा निडजा यहां मैक्सिको में बहुत ज़्यादा लोग जाते हैं और यहां पर यह मंदिर भी है जिसे टेंपल ऑफ थाउजन व होता है एंफि थेटर बोलते हैं यहां पर अंदर पचास हजार लोग बैठ सकते थे उस जमाने में ठीक है पचास हजार लोग बैठ सकते थे तो बहुत बड़ा एंफि थेटर इटली की राजदानी रोम में हैं और ऐसा माना जाता है कि यह जो बनना शुरू हुआ था 32 CE में शुरू हुआ था और 80 CE यानि 8 साल में बनके खतम हुआ था और जब शुरू हुआ तो उस वक्त Vespasian राजा का राज था जब खतम हुआ तो Titas राजा का राज था यहाँ पे जो कैदी हैं उन्हें फांसी दी जाती थी यहाँ पे Gladiator की Fights करवाई जाती थी जानवरों से Fights करवाई जाती थी Entertainment का मतलब सब था यहाँ पे लोग इखटे होते थे, शौर मचाते थे तो वो सब था यहाँ पे तो यह होता था Colossium में तो यह आपको Clear हुआ अब मैंने आपको बता दिया कि पुराने Seven Wonder और नए Seven Wonder कौन से है उनके अलावा अब मैं कुछ और चीज़ें आपको बता देता हूँ जो एक्जाम में आ सकती है सबसे पहले पीसा की जुकती मिनार यह भी मैं देखी हुई है, मैंने बहुत खुबसूरत है यह जगा आपने शायद मेरी फोटो भी देखी होगी यह पीसा की जुकती मिनार है और यह जुकी हुई है चार डिगरी जुकी हुई है एक्चुली इसकी जो नीव है वो मजबूत नहीं थी इस वज़े से मिनार जुक गई पर गिरी नहीं एक समय तो ऐसा आया जब यह मिनार लगबग साड़े पांच डिगरी जुक गई थी तो ऐसा लगा गिर ना जाए फिर इसको दुबारा सीधा किया गया यहाँ पर बेस्मेंट बगारा उसमें वो लगा के तो आज यह लगबग 3.97 यह लगबग 4 डिगरी का जुकाव है इसमें पीसा की जुकते मिनार ठीक है और यह इटली में है और बस इसमें इतना याद रखना है बारवी शताबदी के असपास बनी थी यह फिर यह स्टोन हेंज है यह पत्थर है देखो बड़े बड़े पत्थर और यह उपर इनके लेटे हुए पत्थर तो यह स्टोन हेंज बोलते हैं इने यह इंग्लैंड में है सैलिस्बरी प्लेन में इंग्लैंड बस इंग्लैंड याद रख लो काफी है स्टोन हेंज डरेट कुश्यन आता है Stonehenge कहां पे हैं, तो Stonehenge जो हैं, बहुत बड़े बड़े पत्थर हैं, लगबग 13 feet उंचे पत्थर और 7 feet चौड़े एक पत्थर का बजन लगबग 25 टन है और उपर से horizontal पत्थर हैं, जो इनको connect करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं खड़े हुए पत्थर अलग हैं, वर्टिकल और यह horizontal भी हैं, इनके उपर रखे हुए और यह सबसे famous जगा इंग्लेंड में देखने की सबसे famous में से एक, तो यह आपको बस इतना याद रखना हैं, इंग्लेंड में फिर बागान, बागान शहर world heritage site है, यह मयामार में है, यह basically क्या है नोवी से तहरवी शताबदी के बीच मयामार में पगान राजा थे, उन्होंने बहुत सारे पगोडा बनवाए, बहुत सारे बुद्धिस मंदिर, क्योंकि मयामार बुद्धिस कंट्री है तो बहाँ पे बुद्धिस टेंपल बने दस हजार, पगोडा बने, मोनेस्ट्री बने और बाद में उन में से लगबग बाइस सो बुद्धिस टेंपल है जो आज भी बचे हुए कुछों के अवशेश हैं, तो यह भी तो शेर के पैरों के निशान है यहाँ पे यह बेसिकली पैरों के निशान से मतलब शेर के पैरों की आकरती में एक घर बनवाया एक राजा ने अपना बहुत परतापी राजा थे राजा कश्यप, तो राजा कश्यप जो है इन्होंने अपनी capital बनवाई लेकिन यह capital कैसी थी चटान के उपर और यहाँ पर चल के जाना होता है और वहाँ पर जो gate बना हुआ है वो दो शेरों के पैर के बीच में से gate बना हुआ है मैं फोटो दिखाता हूँ यह देखो यह कितनी उची चटान है जमीन से कितनी उची हमें UNESCO World Heritage Site है और यह 470 से 495 में AD में बनी थी यहाँ पर आप देख सकते हैं यह शेर के पैरों के निशान के जो तरह जिसे बोलते हैं paw of the line उसकी शेप में यह बनवाया हुआ है दरवाजा यह देखिए यह उपर जाने के लिए आपको यहाँ से सीड़ियां चड़नी पहुंचोगे और जब उपर पहुंचोगे तो आपको ऐसा नजारा दिखेगा यह उपर से फोटो है इस तरह से ruins है अवशेश है अब तो अब राजधानी कहा है यह देखिए यह एरोप्लेन से खिंची हुई फोटो है मतलब हेलिकॉप्टर बगारा से ड्रोन से तो इसमे एक दो कोश्चन आपको बताता हूँ ठीक है एक दो कोश्चन का अभ्यास कर लेते हैं इन में से कौन सा मॉन्यूमेंट कौन सा समारक है जो seven new wonder में नहीं आता ठीक है नए बंडर में ताज महल आता है चिचा निडजा आता है मेक्सिको में रूवन आफ पेटरा जॉर्डन म जो हेली कारनेसस का मॉजोलियम है वो क्या है क्या वो मकबरा है क्या वो लाइट हाउस है क्या वो बुत है या वो गार्डन है क्या है भई मॉजोलियम मॉजोलियम का मतलब ही होता है मकबरा तो टॉम है तो आंसर है टॉम मॉजोलियम ओफ हेली कारनेसस चिचा निडजा को क कि कुछ भी आ सकता है अच्छे से मैंने आपको कवर करवा दिया है यह टॉपिक वर्ण आप छोड़के जाते आपको याद नहीं होती है चीजें इसमें आपको विजुलाइजेशन के साथ मैंने और भी बहुत इंट्रस्टिंग चीजे मैंने आपको बताई तो यह आपके ल दो जिए आपको यह बतावने तो जादिए भी आपको यह बतावाचा बताव का दो कि अ.